नमस्कार उत्राखन समचार में आपका स्वागत है मैगन चन्नेगी सबसे पहले मुख्य समचार उत्राखन की मुख्य सचेव राधर रतूडी को छे महा के लिए मिला एक और सेवा विस्तार इसी 30 सितंबर को होना था सेवा निवरित अब 31 मार्च 2025 तक रहेंगी पत पर किदानात मार्क पर सोन प्रयाग और गौरी कुंड के बीच सुचारू हुई वहनों की आवाजाही स्थानिय लोगों और यात्रियों को मिली राहत भारी बारिश से वाशाउट हुई थी सड़क और आज जिपाल गुर्मीत सिंग ने राजभवन में आज NCC के माउंट रभी गामिन परवतारोवन अभियान का किया समापन कहा NCC केडेट्स ने खुद को किया सावेत अब समच चार विस्तार से उतराखन की मुख्य सच्चिव राधर रतूरी को 6 माह का सेवा विस्तार मिल गया है वे इसी 30 सितंबर को सेवा निवरित होने वाली थी लेकिन अब वे अगले साल 31 मार्च तक मुख्य सच्चिव पद पर कारेरत रहेंगी ये उनका दूसरा सेवा विस्तार है इससे पहले गत अपरेल से उन्हें 6 माह के लिए पहरा कारेकाल विस्तार मिला था जो इसी 30 सितंबर को समाप्थ हो रहा था केंद सरकार ने मुख्य सच्चिव राधा रतूरी के सेवा विस्तार संबंधी राज्य सरकार के गत 8 अगस्त को भेजे गए प्रस्ताफ को मंजूरी दे दी है गौर तलब है कि श्रीमती रतूरी ने इसी साल एक फरवरी को मुख्य सच्चिव बद का दाइत्व संभाला था वे ऐसी पहली महिला है जो उतराखन में मुख्य सच्चिव बनी सोन प्रियाक से गौरिकुन के बीच वानों की आवज आई सुचारू हो गई है अब आवशक सेवाओं से जुड़े भारी वानों को भी गौरिकुन जाने दिया जा रहा है शनिवार तड़के आवशक सामगरी, खाद्यापूर्ती और गैस सलिंडर की गाडियों को गौरिकुन भेजा गया याता यात्य वस्था सुचारू होने से स्थानिय लोगों और यात्रियों को बड़ी रहत मिली है आपको बता दें कि बीती 31 जुलाई को हुई अतिव रिष्टी के कारण यात्रा और सडक मार्ग लंबे समय तक प्रभावित रहे सुन प्रयाक से गौरिकुन के बीच विभिन स्थानों पर सडक मर्ग वश्चा उठो गया था हालांकि शासन प्रशासन की ततपरता से किदारनाथ यात्रा का दूसरा चरण समय से शुरू हुआ और सु विवस्थित रूप से संचालित हो रहा है वहां से जो गाड़ी है उसके आवाजाही पूर्णूप से पाहल की जाए इसमें मैं आउगत कराना चाहूंगा कि एनेस के द्वारा लगबक दो या तीन दिन में काम करके उसमें जो गाड़ियों की आवाजाही है उसको पाहल कर दिया गया है तथा गोरिकुंड मार्केट के पास ही जो वसिस्टेंडर वहाँ पर जो स्लाइड आया था उसको भी एनेस दोवारा पूर्णूप से साफ कर दिया गया है अभी इस्तिती सामाने बनी गया है राज़िपाल गुर्मीत सिंग ने आज राजभवन में एन्सीसी के माउट अभी गामीन परवतारोहन अभियान का समापन किया ये परवतारोहन अभियान 3 सितंबर से 28 सितंबर तक चला जिसका उदेशिय वर्ष 2025 में प्रस्तावित इंटरनाशनल माउंट एवरेस्ट परवतारोहन अभियान के लिए केडिस का चैयन करना और उन्हें प्रशिक्षिन देना था इस परवातारोण अभियान में देजभर के कुल 34 NCC केडिट्स का चयन किया गया जिन में से 12 केडिट्स उत्तरा खंगे थे इस अफसर पर राज़ेपाल ने कहा कि परवातारोण अभियान के दौरान केडिट्स ने कठिन चुनोतियों को पार करते हुए खुद को साबित किया है उन्होंने कहा कि परवातारोण केवल शारिरिक शक्ती का ही नहीं बलकि मानसिक धैरें और साहस का भी परिक्षन है और जिस प्रकार से उन्होंने ये कार्या किया है वो हमारे सब के लिए एक बहुत गरव की बात है और सबसे अच्छी बात यह है ये इनका एक प्रीकरसर है कि इसके बात में ये मांट एवरेज के उपर में एक एक्सपेडिशन है उसका प्लैन किया जा रहा है जिसका एक इंटरनेशनल लिवल के उपर में किया जाएगा बॉइस इन गर्ल्स का और ये हमारे लिए बहुत समान की बात है कि हमारे इन कैड़ेट्स के अंदर में से छुने जाएंगे जो मांट एवरेज के लिए जाएंगे चमुली जीले के देवाल विकास खंस्थेत संगम मैदान में बहुत देश ये शिविर आयोजित किया गया इसका उद्खाटिन दायत्वधारी रमेश गडिया ने किया मुख्य विकास दिकारी नंदिन कुमार ने ग्रामीडों की समस्याएं सुनी और उनका निस्तारन किया शिविर में लोगों के स्वास्थ की जांच भी की गई विभिन विभागों ने स्टॉल लगाकर सरकार की कल्यानकारी योजनाओं की जानकारी दी इस जोरान ग्रामीडों के आयुश्मान कार्ड, गयास सत्यापन, आधार कार्ड, दिव्यांक प्रमान पत्र आधी भी बनाए गए सरकार के एक पहल है ये एक तरह से सरकार जनता के द्वार जैसा एक कारिकम है बहुत देशी सिवरों के माध्यम से ऐसे सभी लोग जो विकास खंड के जिनका समाधान नहीं हो पा रहा विभागों में जा करके तो एक इसका उद्देशी है कि यहां पर सभी विभाग रहते हैं सभी विभागों के जिनों के अधिकारी रहते हैं, विकास खंड के अधिकारी रहते हैं उनके सामने प्रत्यक्ष रूप से ये उन समस्याओं का समाधान होता है और जिसके कारण मुझे लगता है कि छेत्र का विकास और छेत्र की जो मुख्य समस्याइं रहती हैं उस पर भी अधिकारियों का ध्यान आकरिष्ट कराया जाता है कि अभी हमने भी यहाँ पर नया जॉइंग किया है तो हमारे में भी एक अच्छा पॉद्धी था इस ब्लॉग को समझने के लिए और यह बहुत सुदूर ब्लॉग भी है जिसमें आज 103 समस्याइं आई और जो यहाँ पर ज्यादातर समस्याइं है विस्तापन की समस्याइं है जल जीबन मिशन से भी लोगों को बहुत सिकायतने भी भाग से कि लिए यही इस्तांतरन की करवाई होनी है या कहां किस स्टेज पर फॉरेस्ट में कैसे सलटके हुए है उसको भी परस्यू किया जाए विस्तापन की समस्याइं है तो उसमें भी एस्टेम्स को कहा गया है कि उसमें आप परसनली उन मैटर्स को देखेंगे तो इसको बिल्कुल इसको मॉनिटिरिंग किया जाएगा और जो भी यहाँ पर प्रॉब्लेंस आई है इनको स्पेशली अलग से देखा जाएगा और यही सुरिश्चित किया जाएगा है कि जो समय उनका निस्तारन किया ग्रामीन भी बहुदेश शिविर से काफी संतुष नजर आए पर अपने पीस्टोर लगाते हैं समो के मात्यम से समो का बैनर लगाकर उसको लगा के हम अपने समान पेश्चे के अपने परवार के लिए थोड़ा बहुत इंकम भी करते हैं और हम आत्म निरबर हो रहे हैं प्लेटों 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 पाद आजीव कर से हैं यह ज़िवर लगा होए है, बहुत हैदा है जंदा के लिए पक्व केलिए रुदरपर में आयोजेट पांच में राजय ओलंपिक खेलों का पुरुसकार वित्रन के साथ ही समापन हो गया राजय ओलंपिक खेलों की कुल 33 परदाओं में से 22 का योजन उध्यम सिंग नगर में हुआ राजय खेलों में लगभग 6000 खिलाडियों ने हिस्सा लिया पहला स्थान देरादून, दूसरा उध्धम सिंग नगर और तीसरा ननिताल जिले ने हासिल किया समापन समहरों में मुख्यातीती कुमाओ मंडला युग दीपक रावत ने विजेता खिलाडियों और टीमों को मेडल परदान किये विशेश सम्मान के तौर पर बालक वर्क में पांच गोल मेडल प्राप्त करने वाले हरिदवार के पार्थ को इलेक्ट्रिक मोटर बाइक और बाली का वर्क में चार गोल मेडल प्राप्त करने वाली तीरी गड़वाल की सोनिया को इलेक्ट्रिक स्कूटी प्रदान की गई मंडला युक दीपक रावत ने इस मौके पर कहा कि खिलाडियों को अपना आत्मविश्वास हमेशा उचा रखना चाहिए प्रशाष्वास हमेशा ने इस मौके खिलाड़ी लगन यादफ का कहना है कि विगत कुछ वर्शू से सरकार खेलों को प्रोचसाहिद करने के लिए विभिन योजनाओ के माथियम से सहीयो कर रही है वहीं प्रतियोगिता में तीन गोल्ड प्राप्त करने वाली विदूश्टी जोशी ने बताया कि उन्हें परिवार ने खेलने के लिए प्रोचसाहिद किया मैंने अभी तीन गोल्ड मेडल जीते हैं टीम डबल्स और सिंगल्स इवेंट में और बच्पन से मुझे एथलेटिक्स गेम्स और हर चीज का बॉट शॉप ता मैंने स्कूल में भी बहुत गेम्स खेलें इसी के साथ अभी तक के समाचार समाप्त हुए दूर दशन समाचारों से जुड़े रहें मिलते हैं फिर शाम साड़े चे बज़े के बुलिटन में नमस्कार खिए दो चारों से जुड़े कुख थावलेटिक्स ओूर अभी तक के साथ णोस्कार